हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम CTET का 6 जनवरी 2022 का paper 1 का CDP का भाग देखेंगे। तो इसमें हम 30 क्वेश्चन देखेंगे और इससे पहले के जितने भी दिनों के पेपर हैं वो आपको चैनल पर मिल चुके हैं, जाकर आप देख सकते हैं। तो समय व्यर्थ न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। चलिए 6 तारीख का पेपर देखते हैं। 6 एक का पहला क्वेश्चन कह रहा है बच्चे के विकास का क्रम पूछ रहा है। तो बच्चे के विकास का क्रम आपने सब कहीं ना कहीं सुना होगा, सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, क्योंकि सामान्य चीज़ पहले उसे एक तरह से सामान्य से विशिष्ट का क्रम बच्चे के विकास का क्रम माना जाता है। तो यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। 2 क्या कह रहा है, कथन और कारण का क्वेश्चन है। वह बच्चे जो उच्च आय वाले परिवार, देखिए उच्च आय वाले परिवार के ऊपर एक क्वेश्चन आपने पहले भी देखा होगा और वो बस ये था कि कथन और कारण को छोड़ के वो नॉर्मल क्वेश्चन था। तो उच्च आय के कि उच्च आय में या उच्च आय वाले परिवार में बच्चा जो जन्म है या उस तरह के रहन सहन में और नॉर्मल परिवार में, तो उसमें क्या बदलाव होगा। तो इस तरह क्वेश्चन था वो, पर 2011 से लेके आकर 2020 तक के पेपर देखे होंगे। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। वह बच्चे जो उच्च आय वाले परिवार से हैं उन बच्चों के अपने दिन बहुत अलग बीतते हैं जो निम्न आय वाले बच्चों से हैं। मतलब ये है कि, कि जो सामा पर आय का प्रभाव बच्चे के जीवन पर पड़ता हुआ दिखा रखा है कि वो उसके आय का प्रभाव जो है दोनों के परिवार में, ठीक है। बच्चे की संकल्पना सार्वभौमिक नहीं होती, बच्चे तथा बचपन में बहुत विभिन्न होती है, ये भी गलत है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, एक बच्चा पहले अपने हाथ से बॉल जैसी बड़ी चीज़ों को पकड़ता है, पकड़ने सॉरी पकड़ना सीखता है, उसके बाद चिमटे से पकड़ने के मटर के दाने को पकड़ता है। यानी कि एक तरह से समीप भूमिका का हो रहा है ये, यानी ऑप्शन हो जाएगा 2। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। 4 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 4 कथन और कारण के ऊपर है ये भी। बच्चे अपने समाज के बारे में जानकारी, कौशल, मूल्य और रीति रिवाज केवल अभिभावक से सीखते नहीं। अगर आपने समाज के बारे में देखा होगा तो समाज में क्या होगा, उसका स्कूल आएगा, यानी कि स्कूल हो जाएगा। स्कूल से स्कूल से भी बहुत सारी चीज़ सीखता है वो। और आस पड़ोस आ जाएगा, रिलेटेड आ रिलेटेड जो उसके जितने भी समाज में जितने भी लोग हैं वो आ जाएंगे। आस पड़ोस जाएगा यानी कि नेबरहुड आ जाएगा।
और उसका खेल का मैदान आ जाएगा, यानी कि प्ले ग्राउंड आ जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं उसके जो समाज में उसको सीखने की। नेक्स्ट देखते हैं, तर्क क्या कह रहा है, बच्चों को समाजीकरण एक सरल रेखीय नहीं, बिल्कुल नहीं, समाजन रेखीय बिल्कुल नहीं, गलत है। तो इसका आंसर भी हो जाएगा ए और आर दोनों गलत हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं, पाँच क्या कह रहा है, किस अवस्था में बच्चे वस्तु स्थानीयता की समझ तो बना लेते हैं परंतु यह नहीं समझ पाते कि क्रिया परिवर्तनीय है कि उनके निर्णय चीज़ों को मौजूदा दिखावट पर निर्भर करता है। तो संवेदी चालक यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका वन। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं, छः क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर छः, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के बच्चों के लिए शिक्षक को मूर्त संसाधन व बहुत दृश्य सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। ये किसकी बात कर रहा है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था वाले बच्चे की। पर अगर आप देखेंगे तो नॉर्मल बच्चा भी, जो नॉर्मल बच्चा है वो ब्लैक बोर्ड के थ्रू आप उसे कुछ सिखाएंगे या फिर किताब के थ्रू सिखाएंगे, उससे इफेक्टिव ऑडियो विजुअल ऐड है, यानी कि दृश्य सामग्री से ज़्यादा सीखता है। तो इसका आंसर होगा option number one. Question number seven देखते हैं, सेवन क्या कह रहा है, निम्न में से पहाड़ की, पहाड़ का उदाहरण पूछ रहा है। तो जब आप पहाड़ के बारे में पढ़ेंगे तो संकेतक इशारा करना या फिर एक तरह से उस तरह का पुश करना, वही पहाड़ या धकेलना बच्चे को, तो एक तरह से संकेतक या इशारा हो जाएगा इसका आंसर। ये पेपर जो छः तारीख का पेपर है बिल्कुल इजी है, और जो पाँच तारीख का पेपर था वो हार्ड लेवल का पेपर था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। वाइगोत्स्की का मानना था, क्या वाइगोत्स्की का मानना था, वो उनका मानना था कि ज्ञान का सही निर्माण उस क्षेत्र में होना चाहिए जहाँ स्वतंत्र रूप से कार्य करने में दूसरों की मदद से, या फिर एक तरह से इसके अगर इसके अकॉर्डिंग लेके चले तो इसमें क्या कह रहा है, ज्ञान का सह निर्माण उस क्षेत्र में होता है जहाँ जो बच्चे के स्वतंत्र रूप से कार्य करने और वह दूसरों की मदद करने में है, यानी ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। क्योंकि वाइगोत्स्की ये कहते थे कि सह निर्माण करने में और दूसरों की मदद करने में चीज़ों को होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, नाइन क्या कह रहा है, कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के स्तर पर व्यक्ति यह तर्क करता है कि मानवीय अधिकार व न्याय की सबसे जरूरत है, भले ही वह सामाजिक कानून के खिलाफ हो। तो जब सामाजिक कानून या कानून की बात आ जाएगी तो कहीं ना कहीं वो आधारित एवं सामाजिक क्रम व व्यवस्था के अभिविन्यास में होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर।
तीन। अच्छा लड़का और अच्छा लड़की वाली जो संकल्पना है वो कब होती है? जब वो एक अपने परिवार या अपने माता पिता को ये सोचता है कि मैं इस काम को करूँगा तो मुझे अच्छा लड़का अच्छा लड़के के एक तरह से बोला जाएगा। तो ये वाला होगा नहीं, इसका पूछ रहा है मानवीय अधिकार और सामाजिक कानून की बात हो रही है, तो यहाँ पे ही आ जाएगा ये वाली बात। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं, दस क्या कह रहा है। एक प्रगतिशील कक्षा में अधिगम तो होता है सामाजिक प्रक्रिया है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं, ग्यारह क्या कह रहा है। गार्डनर के अनुसार गार्डनर के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो सही है, पहले पे अंडरलाइन कर लेंगे हम। सही है, हर व्यक्ति में विविध प्रकार की बुद्धिमत्ता होती है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति एक सा, एक जैसा नहीं होता और सबकी बुद्धि अलग अलग होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा दो। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, बारह क्या कह रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में देश के प्राथमिक स्तर पर, ये बिल्कुल सही बात है, ये जो CTET हुआ है इस बार उसमें न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 और एनसीएफ 2005 के ऊपर रोज आपको क्वेश्चन देखने के मिले हैं, या पेपर वन हुआ हो पेपर टू हुआ हो, दोनों में क्वेश्चन मिले हैं। तो जो आपने वीडियो देखी होगी मेरी, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर एनसीएफ की वीडियो एनसीएफ और न्यू एजुकेशन पॉलिसी की वीडियो का लिंक है, आप उसे जाके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, तो जब आप वहाँ पे न्यू एजुकेशन पॉलिसी की वीडियो देखेंगे तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जब हम पढ़ते हैं, यानी कि तीसरी तीन साल का जब बच्चा स्कूल में जाएगा तो उसे no work, no pencil, no homework और नो, उसे सिर्फ प्ले यानी कि खेल के माध्यम से सिखाया जाएगा। तो खेल के माध्यम से सिखाया जाएगा, तो खेल के माध्यम से जब सिखाया जाएगा तो जब वो पहली और दूसरी तक आ जाएगा तब तक उसे नो टेस्ट नो एग्जाम इस तरह की पॉलिसी रखी गई है। फिर बात आती है उसकी जो प्राथमिक स्तर में भाषा है तो वो कौन सी होगी, तो वो होगी मातृभाषा के ऊपर। क्योंकि मातृभाषा के ऊपर अगर आप देखेंगे तो एनसीएफ जो है, NCF new education policy NCF base ही है। एनसीएफ का एक तरह से बड़ा या विस्तृत रूप मान लीजिए या बड़ा भाई मान लीजिए, तो एनसीएफ और न्यू एजुकेशन पॉलिसी बिल्कुल सेम टू सेम ही मान के चलिए, थोड़े बहुत चेंजेस हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा मातृभाषा या घर की भाषा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तेरह, बैट।
अधिकृत समूह में कार्य करने का। तो जब आप कक्षा में पढ़ाएंगे या कक्षा में एक तरह से लचीलापन रखेंगे तभी सामाजिक संरचनावादी कक्षा मानी जाएगी या फिर एक तरह से अच्छी कक्षा मानी जाएगी, क्योंकि कक्षा का वातावरण इस तरह का होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, व्यवस्थित होना चाहिए और एक तरह से नियंत्रण रखना होना चाहिए। क्योंकि अगर आप मान लीजिए एक टीचर एज ए टीचर बिल्कुल कक्षा को इस तरह बैठाए रखेंगे, बच्चों को इस तरह बैठाए रखेंगे कक्षा में कि वो कुछ बोल ना सके, प्रश्न ना पूछ सके, स्वतंत्र ना हो, तो वो कहीं ना कहीं कक्षा इफेक्टिव नहीं मानी जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा option number two. Question number fourteen देखते हैं, फोर्टीन क्या कह रहा है, किस प्रक्रिया का शिक्षा शास्त्र के एक शिक्षक को अपनी कक्षा में व्यक्तिगत विविधताओं का ध्यान रखने में मदद करेगा? तो वो होगा संकल्पना या संदर्भता। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, पंद्रह क्या कह रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? तो मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है, बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना, क्योंकि मूल्यांकन का जो उद्देश्य है, मूल्यांकन का अंकों के आधार पर मूल्यांकन नहीं, यानी कि जो है अंकों के आधार पर नहीं, उसके जैसे आपने सी सी एफ या फिर सी सी ई वाला पैटर्न जो पढ़ा है, जो कपिल सिब्बल जी ने लाए थे दो हज़ार ग्यारह में इम्प्लीमेंट जो पहली बार हुआ था उसका बोर्ड में, यानी कि टेंथ क्लास में, तो वही कहीं ना कहीं सी सी वाला जो पैटर्न है वो एक तरह से बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट पे प्रक्रिया में, ना कि अंकों के आधार पर, एक ग्रेडिंग सिस्टम। पर उसके भी अलग अलग बेनिफिट थे, या कहीं ना कहीं जब होम बोर्ड हुआ था तो उसका भी कहीं ना कहीं नुकसान बच्चों को देखने के लिए मिला। क्या नुकसान देखने के मिला? जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे थे उनके नंबर जितने उन्होंने मार्क्स गेन किए थे उसी हिसाब से मिले थे, पर जो सीबी जो प्राइवेट स्कूल के बच्चे थे उनमें इस तरह का कहा गया जो बच्चे पढ़ने लायक में थे या फिर किसी तरह की इस तरह की प्रक्रिया में भी थे उनके भी एट्टी एट्टी परसेंट आए थे। चलिए आगे देखते हैं, ये सब बातें चलती रहेंगी। समावेशी का अर्थ क्या है? समावेशी का अर्थ है सभी विद्यार्थियों को उनके सामाजिक पहचान से निष्पक्ष होकर अपनाना। तो समावेशी का अर्थ है क्योंकि समावेशी एक ऐसा पहलू है कि सभी बच्चों को समान रखने वाली बात है, तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं, सत्रह क्या कह रहा है, विविध संस्कृति पृष्ठभूमि विद्यार्थियों की सफलतापूर्ण समृद्ध करने के लिए शिक्षक को किस से बचना चाहिए? तो बचने की बात हो रही है, तो इसमें जो पेपर आप देखेंगे इसमें दो क्वेश्चन इस तरह के, किससे बचना है, तो प्रभावशाली समूह के अनुभव को प्राथमिकता देने वाली बात, तो ये ऑप्शन से बचना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं, एटीन क्या कह रहा है, डिसलेक्सिया मुख्य रूप से कठिनाई होती है। तो डिसलेक्सिया आपको सबको पता है, पढ़ने संबंधित विकार है। डिसलेक्सिया हो गया, डिसग्राफिया हो गया और डिसकैलकुलेशिया हो गया। ये हर बार आपको एग्जाम में देखने मिलेगी, तो इसलिए आपको इसको पता होना चाहिए क्या क्या है। डिसलेक्सिया हो गया, डिसलेक्सिया पढ़ने से संबंधित, ग्राफिया लिखने से संबंधित हो गई, पढ़ना लिखना, और ये हो गया मैथ से संबंधित, गणित से संबंधित। तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं, नाइनटीन क्या है, उनमें से कौन सा अभ्यास अधिकतम क्षमता वाले विद्यार्थियों का समावेशी शिक्षण करने के प्रभावी होता है? तो समुच्चय करने के लिए विकल्प प्रदान करना, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, ट्वेंटी क्या कह रहा है, प्रतिभावान विद्यार्थी होते हैं। तो प्रतिभावान विद्यार्थी जानकारी को जल्दी और सही तरीके से अन्वेषण कर लेते करते हैं, यानी कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास एक तरह से प्रतिभावान विद्यार्थी को एक तरह से हाई पावर का माइंड माना जाता है, तो इसलिए वो चीज़ों को सही तरह कैच कर लेते हैं। ऑप्शन हो जाएगा इसका वन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, ट्वेंटी क्या कह रहा है, एक शिक्षक एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को किस प्रकार प्रश्न, किस प्रश्न उत्तर देने, किसी प्रश्न उत्तर देने के लिए सहज अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहन करना चाहिए, क्योंकि मोटिवेट करेंगे। अगर आपकी कक्षा है, एक कक्षा है, अगर आप टीचर हैं, अगर आपकी कक्षा में बच्चे प्रश्न नहीं पूछते तो कहीं ना कहीं वो कक्षा सही नहीं चल रही है, क्योंकि जब कक्षा सही चलेगी तभी प्रश्न पूछा जाएगा बच्चा, बच्चे में क्यूरियोसिटी होगी और कहीं ना कहीं वो बच्चा उसके पीछे रहेगा। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं, ट्वेंटी टू क्या विद्यार्थी के हाल ही में सीखे गए संप्रे और प्रस्ताव मदद करने के समय उन्हें किससे बचना चाहिए? बचना चाहिए कि दो क्वेश्चन हो गए। दो बोर्ड पर लिखे गए विद्यार्थियों के से बिना समझे नकल उतारना, यानी कि रटने वाली बात हो रही है, तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा फोर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, ट्वेंटी थ्री किस तरह के पाठ्यक्रम को लागू करने से विद्यार्थी की विफलता को कम किया जा सकता है? तो हो जाएगा सामाजिक समृद्ध, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, जो उनके सामाजिक संदर्भ से जुड़े हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं, ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है, सार्थक सीखने के लिए निम्न में से क्या महत्वपूर्ण है? तो क्या है, बच्चे के विचारों और अनुभव को जगह देना, यानी कि ऑप्शन नंबर दो।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं। ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है, विद्यार्थियों को नई संप्रत्यय पढ़ते समय शिक्षक को निम्न में से किस से बचना चाहिए? तो किससे बचना चाहिए? पहले जटिल अवधारणा को प्रस्तुत करें और फिर सरल की ओर बढ़े। बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर हम जटिल पहले लेके चलेंगे, यानी जटिल की प्रक्रिया से सरल की ओर लेके चलेंगे, तो ये गलत प्रक्रिया मानी जाती है। पहले सरल चीज़ सिखाई जाती है बच्चे को और फिर जटिल चीज़। इसलिए आपने देखा होगा पहले उसे साइकिल सिखाई जाती है, फिर बाइक, फिर एक तरह से कार की तरफ आता है। तो ये प्रक्रिया जटिल, सरल से जटिल की ओर जब तक जो चलेगा वो एक तरह से अच्छी प्रक्रिया मानी जाएगी, और जो जटिल से सरल की ओर आएगा तो वो प्रक्रिया बेकार है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स ट्वेंटी सिक्स। विशेष जानकारी के स्मरण पर आधारित प्रश्न उत्तर देने के आधार पर विद्यार्थी को इस बात का विचार कर रहा है कि इस कार्य को निम्न में से किस संकेतक की ओर उसकी मदद करके विद्यार्थियों को आदि संज्ञान का विकास करें, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका तीन। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर twenty seven. Twenty seven का है, लक्ष्य प्राप्त करते करने के चरण दर चरण निर्देशित को डैश क्या कहते हैं? कलन विधि। ऑप्शन हो जाएगा इसका वन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। ट्वेंटी एट क्या कह रहा है, विद्यार्थियों के बीच भ्रांतियों के बारे में क्या बतलाती है? तो बतलाती है अवधारणाओं के बारे में पोलियो सहज समझ, ऑप्शन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं। ट्वेंटी नाइन क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी स्थिति विद्यार्थियों के गर्व का कारण बनती है? तो वो होगा जब सफलता का कारण वह स्वयं मानता है। क्योंकि अगर आप CTET या CTET की बात चले, CTET की बात लेके चलें तो CTET आपने सेल्फ स्टडी यानी सेल्फ स्टडी से पास किया, किसी की मेहनत नहीं ली, तो आप में एक कॉन्फिडेंस आएगा और आप अपने आप को उसका कारण मानेंगे। और अगर आप टीचिंग एग्जाम भी सेल्फ स्टडी से पास कर लेते हैं तो वो भी एक तरह से अच्छा माना जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में से कौन सा कथन आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है? तो वो होगा मुझे पढ़-, पढ़ाई करनी चाहिए क्योंकि इस प्रांत के समझ के, ये बिल्कुल ऊपर वाला ही क्वेश्चन है। अगर आप आंतरिक रूप से प्रेरित रहेंगे तभी किसी एग्जाम को या किसी भी चीज़ को प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। तो CTET के जो छः तारीख का पेपर था यानी छः जनवरी का पेपर था, पेपर वन का तीस CDP के भाग के हमने तीस क्वेश्चन देखे और तीस क्वेश्चन में हमने क्या देखा कि उनके क्या क्या आंसर होने चाहिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.